शुभाशीष प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? सकुशल हो ना? सभी का डिजिटल कक्षा में स्वागत है। इससे पहले कक्षाओं में आपने वर्णमाला वर्णमाला अक्षरों से शब्द, अश्व, दीर्घ का उच्चारण, बाराखड़ी, द्वित्वाक्षर आदि पढ़े हैं। तो आज की कक्षा में आगे का पाठ पढ़ेंगे। चलिए पहले हम इन स्लाइडों को देखेंगे और जानेंगे। मक्खन मक्खन, ग्यारह ग्यारह, न्याय न्याय, स्वदेश स्वदेश। देखा ना बच्चों शब्दों को, इन शब्दों में कुछ अक्षर दो अक्षरों से बने हैं। मक्खन शब्द में दो अलग अलग अक्षर जुड़े हैं, यानी आधा खा और खा मिलकर ख बना है। मक्खन। ग्यारह शब्द में आधा ग और य मिलकर ज्ञ बना है, ग्यारह। न्याय शब्द में आधा ना और या जुड़कर न्या बना है, न्याय। और स्वदेश शब्द में आधा सा और व जुड़कर स्व बना है, स्वदेश। इस प्रकार वह वर्ण जो एक आधा अक्षर और दूसरा अलग पूर्ण अक्षर के मेल से बना हो उसे संयुक्त अक्षर कहते हैं। आइए हम नए प्रकार के अक्षरों को जानें। किसी भी अक्षर के नीचे हलंत लगने से उस अक्षर का उच्चारण आधा हो जाता है। इस प्रकार के आधे उच्चारण वाले अलग अलग अक्षरों को पूर्ण अक्षरों के साथ जोड़ने से संयुक्त अक्षर बनते हैं। दो अलग अलग अक्षरों को जोड़ना, इसमें एक वर्ण आधा और दूसरा वर्ण पूरा होता है। जैसे हम इस स्लाइड में देखेंगे, छ और छ जुड़ने से छ बनता है। छ से कौन सा शब्द बनता है बच्चों? देखिए स्लाइड पर, मच्छर।
और क आधा अक्षर, ख पूरा अक्षर, दोनों जुड़ने से ख बनता है। इससे कौन सा शब्द बनता है? हाँ, सही कहा, मक्खन। और एक प आधा अक्षर या पूरा अक्षर मिलने से प्य बनता है। प्या से कौन सा शब्द बनता है? जी हाँ, सही कहा, प्याला। और एक शब्द स आधा अक्षर, त पूरा अक्षर मिलने से स्त बनता है। स्त से कौन सा शब्द बनता है? हाँ, सही कहा, बस्ता। आगे के स्लाइड में हम संयुक्ताक्षर के और शब्द जानेंगे। मैं कहता हूँ, मेरे बाद आप कहिए। प्यासा, प्यासा, तख्ता, तख्ता, मक्खी, मक्खी, ग्यारह, ग्यारह, गुच्छा, गुच्छा, क्यारी, क्यारी, कष्ट, कष्ट, व्यायाम, व्यायाम, ईश्वर, ईश्वर, प्यार, प्यार, संख्या, संख्या, नन्हा, नन्हा। तो बच्चों, आपको समझ में तो आ गया होगा संयुक्ताक्षर वाले शब्द कौन से होते हैं। अब मैं आपको छोटा सा अभ्यास कार्य दूंगा। इस स्लाइड पर देखिए और इसे लिख लीजिए। इन शब्दों में से संयुक्त अक्षर वाले शब्दों पर गोला लगाइए। ठीक है, सभी को धन्यवाद।